दोस्तो आज मैं आपको इंडियन टूइलर मार्केट की स्पोर्ट्स कम्मुटर सेग्मेंट का वान अप दी मोस्ट पॉपुलर बाइक टीवीए से अपाचे आर्टियर वानसिक्स्टी टूवी का एक डीटेल रिविव देने वाला हों टीवीए से अपाचे आर्टियर वानसिक्स्टी टूवी बीए सिक्स दो वैरियन्ट में एवेलेबल है एक है सिंगल डिस्क वारियन्ट और दूसरा है डूइल डिस्क वारियन्ट इसके अलावा ये बाइक पार्ल वाइट, मैट ब्लू, मैट रेड, ग्लॉजी ब्लैक, ग्ल माइलेज, फीचर्स, स्पेसिफिकेशन के साथ-साथ ये भी बताऊंगा कि इस बाइक में नया फीचर्स क्या-क्या एड हुआ है आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा क्यूंकि इस वीडियो का हर एक पॉइंट बहुत ही इंपोर्टेंट है अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन को दबा कर दी बाइकर्स डायरी फेमिली से जुर जाएए और मेरा इंस्ट्राग्राम और फेस्बुक पेज को भी फॉलो कर लिजिए लिंक आपको डेस्क्रिप्शन में मिल TVS Apache RTR 162V BS6 Single Disc Variant का एक्सोरूम प्राइस कोल कता है 95,500 और Dual Disc Variant का एक्सोरूम प्राइस रखा गया है 98,500 और प्राइस अन्रोड प्राइस और फाइनन्स कीम जानने के लिए डेस्क्रिप्शन पे दिया गया नंबर पर कॉल कर सकते हैं दोस्तो सबसे पहले तो मैं इस बाइक का लुक्स को लेकर बात करने वाला हूँ 2020 TVS Apache RTR 162V BS6 Variant में बाइक का डिजाइन में कोई भी चेंजेस नहीं हुआ है सिर्फ स्टीकर्स और ग्राफिक्स को बदलाया गया है जिससे अभी ये बाइक पहले से और भी स्पोर्टी दिख रहा है अभी आप इस बाइक का मैट ग्रे कलर को देख रहे हैं फ्रांट की तरफ से देखे तो पहले जैसा ही हेट लाइट सेटप आपको इस बाड़ भी देखने को मिलेगा हेट लाइट का साइड का ओल बॉडी कलर से मैच्ट है और एक ब्लैक कलर का उइंड शिल्ड भी यहाँ पे दिया गया है और इस उइंड शिल्ड की राइट साइड में इंडियन फ्लैक भी यहाँ पे को मिल जाएगा दोस्तो इस बाइक का फ्रांट मडगाड भी बॉडी कलर जैसा ही है और इसके उपर में वाइट, ग्रे और रेट कलर का स्टिकर से ग्राफिक्स किया गया है टीवीए से अपचे आरटेर वान सिक्स्टी बीए सिक्स में 16 लिटर कैपसिटी वाला मस्किलर फूल टैंक आपको मिल जाएगा टैंक का दोनों साइड में ब्लैक कलर में टीवीए स का 3D होर्स लोगों यहाँ पे देखने को मिलेगा टैंक का मिडिल में यहाँ पे नया ग्राफिक्स दिया गया है वाइट, ग्रे और रेट कलर का ग्राफिक्स यहाँ पे आपको मिल जाएगा साइड की तरफ देखे तो साइड ग्राफिक्स भी बिल्कुल नया है यहाँ पे ग्रे और रेट कलर का यूज़ वा है साइड पैनल ब्लैक कलर का है और इसमें स्टीकर से यहाँ पे एपचे ब्रैंडिंग किया गया है और यहाँ साइड पैनल में कारवन फाइबर फिनिश भी आपको मिल जाएगा टेल काउल की तरफ देखे तो टेल काउल की निचला हिस्से में रेड और ग्रे कलर का ग्राफिक्स दिया गया है और उपर में यहाँ पे RTR 160 ब्रैंडिंग और इंडियन फ्लैक देखने को मिल जाएगा रियर साइड का जो एक्स्टेंशन है उसमें कारवन फाइबर फिनिश भी यहाँ पे दिया गया है लेटेस्ट सेफ्टी नर्म्स के चलते रियर साइड की दोनों तरफ येलो रिफलेक्टर और रियर में रेड रिफलेक्टर भी अड़ कर दिया गया है बैक साइड काउल में भी यहाँ पे नया ग्राफिक्स मिल जाएगा दोस्तो इस बाइक में एक बेली काउल भी दिया जाता है जो इस बाइक को एक एग्रेसिव लुक्स देता है इस बेली काउल की राइट साइड में TVS रेसिंग ब्रैंडिंग और लेफ्ट साइड में RTFI एंड TVS रेसिंग ब्रैंडिंग क्या गया है अब टेक्निकल स्पेशिविकेशन की बात करें तो दोस्तो दी ओल न्यू टीवीए सेपाचे राटियर वांसिक्टी टूवी बीए सीक्स रेस्ट्यूंड फ्वेल इंजक्शन यानि आर्टी एफ़ाई टेक्नलोजी के साथ लैज है आर्टी एफ़ाई एक ऐसा टेक्नलोजी है जिसके चलते ये बाइक पहले से और भी ज्यादा फ्यूटरिस्टिक पावरफुल ब्रेसिंग मेशिन बन चुका है TVS Apache RTR 162V BS6 में 159.7cc एयर कूल्ड टू वैल फ्वेल इंजेक्टिड एंजिन मिलेगा जिसका मैक्सिमाम पावर है 15.53 PS अट 8400 RPM और मैक्सिमाम टॉर्क है 13.9 Nm अट 7000 RPM BS4 कमप्लाइंट TVS Apache RTR 2V में मैक्सिमाम पावर था 15.1 PS अट 8000 RPM और टॉर्क था 13.03 Nm अट 6500 RPM मतलब दोस्तों जहाँ पे सभी कमपणी की बाइक्स में BS6 अब्रेड के चलते पावर ड्रॉप हो रहा है वहाँ पे TVS Apache RTR 162V में पावर इंक्रीज हुआ है लगबग 0.4 PS और टॉर्क इंक्रीज हुआ है लगबग 0.8 Nm दोस्तों अभी ये बाइक नई टेक्नलोजी के साथ रीट्यून किया गया है और उसी के चलते पहले से और भी अच्छी माइलेज ये बाइक प्रोवाइड करेगा लगबग 45 KMP माइलेज इस बाइक में आपको मिल जाएगा इस बाइक का एक्सास्ट माफलर को भी आपग्रेड किया गया है यहाँ पे एक ऑक्सिजन सेंसर देखने को मिल जाएगा और इसके थोड़ा नीचे यहाँ पे एक कैटलाइटिक कॉनवर्डर भी दिया गया है दोस्तो इस बाइक में पहले चैसा ही 5-speed gearbox का ही उजवा है यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो आप FI unit को भी देख पाएंगे और दोस्तो कीक स्राट का ऑप्शन को इस बाइक से पर्वनेटली हटाए गया है आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कीक पड़ल नहीं है प्राफिक में आपको स्मूथ एंड कंट्रोल राइड एक्स्पिडेंस प्रोबाइट करेगा फ्रेम एंड सस्पेंशन की तरब देखे तो दोस्तो टीवी एस अपचे आर्टेर 162 वी बीए सिक्स में पहले की तरह ही डुएल क्रडल चेसिस का ही उजवा है रियर साइड में बॉक्स टाइप स्विंग आर्म भी आपको मिल जाएगा इस बाइक का फ्रांट में 35 mm टेलिसकोबिक सस्पेंशन के साथ-साथ रियर में स्प्रिंग लोडेड मोनो ट्यूब इनवर्टेड गास ट्विल्ड ट्विन सस्पेंशन आपको मिल जाएगा टीवी एस अपचे आर्टेर 162 वी बीए सिक्स का ग्राउंड क्लियरेंस है 165 mm हुईल बेस है 1300 mm सीट हाइट है 790 mm और कार्बो एट है 137 kg ब्रेकिंग सिस्टेम की बात करें तो दोस्तों टीवी एस अपचे आर्टेर 162 वी बीए सिक्स वैरियंट अवीट सिंगल चैनल सुपर मोटो एबीएस के साथ आ रहा है सुपर मोटो एबीएस यूनिट को नई टेक्नलाजी में बनाए गया है और रेस्ट्रैक में भी टेस्ट किया गया है ये ब्रेकिंग सिस्टेम आपको एक अल्टिमेट ब्रेकिंग प्रोवाइट करेगा मैंने पहले ये बताया था कि टीवीएस अपचे आटेर 162BBS6 दो वैरियंट में एवेलेबल है अभी आप डुएल डिस्क वैरियंट को देख रहे हैं इस बाइक का फ्रांट हुईल में डुएल पिस्टन कलिपर 270 mm रोटो पिडल डिस्ट ब्रेक विच सुपर मोटो ABS मिलेगा आप यहाँ पे ये ABS सेंसर और ABS सेंसर प्लेट देख सकते हैं इस बाइक का रियर हुईल में सिंगल पिस्टन कलिपर 200 mm रोटो पिडल डिस्ट ब्रेक दिया गया है TVS Apache RTR 162V BS6 वैरियंट में स्टेप टाइप सिंगल सीट आपको मिल जाएगा इस सीट में दो टाइप का मेटेरियल यूज हुआ है आप यहाँ पे ये डूएल स्टेच देख सकते हैं राइडर सीट नॉर्मल मेटेरियल से बना हुआ है पिलियान सीट में एंटी स्लिप मेटेरियल का यूज हुआ है रियर साइड में दो स्पीड मेटल ग्रेबर भी आपको मिल जाएगा चलिए आप बात करते हैं इस बाइक का इलेक्ट्रिकल सिस्टेम को लेकर टीवी एस एपाचे राइडर वांसिस्टी टूवी बीएस सिक्स वैरियंड में दो LED DRL के साथ DC operated 35 by 35 watt halogen bulb type headlight दिया गया है इंडिकेटर्स की बात करें तो clear lens वाला non-flexible turn indicators front and rear दोनों साइड में ही आपको मिल जाएगा टेल लाइट की बात करें तो दोस्तो इस बाइक में 0.5 watt twin triangle LED टेलाइक का यूजवा है switch console की तरब देखे तो दोस्तो decent quality का switch console इस बाइक में दिया गया है left side में pass beam, high low beam, indicator and horn switch and right side में engine kill switch and electric start switch मिलेगा instrument cluster की तरब देखे तो TVS Apache RTR 162V BS6 variant में white back lead वाला analog and digital combined instrument cluster आपको मिल जाएगा analog में rpm meter and digital में speedometer, odometer, twin trip meter, top speed recorder and time मिलेगा इसके साथ-साथ ABS indicator, turn light indicator, neutral indicator, high beam indicator, engine malfunction indicator, low fuel indicator, service reminder indicator, battery health status indicator भी मिल जाएगा wheels and tires की बात करे तो दोस्तो, TVS Apache RTR 162V BS6 का front wheel में 90 by 90 size का tubeless tire मिलेगा rim का side bit में TVS racing branding किया गया है rear wheel tire की बात करे तो rear wheel में 110 by 80 size का tubeless tire दिया गया है दोस्तो rear wheel rim का side में भी यहाँ पे TVS racing branding देखने को मिलेगा TVS Apache RTR 162V BS6 variant में street handlebar का use वा है और middle में यहाँ पे RTR 160 sticker भी दिया गया है इस bike में आपको chrome finished clutch lever and brake lever भी मिल जाएगा तो दोस्तो यह था the all new TVS Apache RTR 162V BS6 dual disc variant का एक detailed workaround review मुझे तो यह bike बहुत ही अच्छा लगा आपको कैसा लगा और इस bike के बारे में आपका opinion क्या है comment section में comment करके हमें जरूर बताइए आज के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को like and share कीजिए और मेरे चैनल को subscribe कीजिए motorcycle and scooter related update सबसे पहले पाने के लिए thanks for watching ride safe जैहिन चाओ